17 अक्टूबर 2022 को आवारा कुत्तों ने सात महीने के एक बच्चे पर हमला कर दिया, जिसमें उस बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। ये घटना नोएडा में बनी Lotus Boulevard Society की थी। आवारा कुत्तों ने मासूम के ऊपर इतना जोर का झपट्टा मारा कि उसके आंतें बाहर आ गईं। मई 2023 में Bareilly के थाना सबीगंज क्षेत्र के Khana Gotiya गांव में कुत्तों के झुंड ने 12 साल के बच्चे को नोच नोच कर मार डाला। इसी साल Bhopal में एक सात महीने की बच्ची को आवारा कुत्ते उठाकर ले गए। उन्होंने मासूम के शरीर को नोच डाला। बच्चे का पूरा हाथ कुत्तों ने खा लिया। उसके शरीर पर कई जगह काटा। परिजनों को मासूम का शव लहूलुहान स्थिति में मिला। ये तो कुछ घटनाएं हैं। ऐसी दर्दनाक खबरें अखबारों में छपना अब आम हो गई हैं। आपको ये जानकर हैरानी नहीं होनी चाहिए कि वर्ष 2023 में 30 लाख लोगों को आवारा कुत्तों ने काटा, जिससे दो सौ छियासी लोगों की मौत हो गई। और ये आंकड़े साल दर साल बढ़ते ही जा रहे हैं, क्योंकि आवारा कुत्तों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। सिर्फ Rewa जिले की बात करें तो यहाँ भी डॉग बाइट्स के केसेस कहीं से कम नहीं हैं। संजय गांधी मेमोरियल अस्पताल से मिले एक डेटा के मुताबिक हर महीने औसत 800 लोग डॉग बाइट्स के शिकार होते हैं और रेबीज का इंजेक्शन लगवाने के लिए अस्पताल आते हैं। ये तो सिर्फ सरकारी अस्पताल के रिकॉर्ड्स हैं, न जाने कितने लोग प्राइवेट क्लिनिक में जाकर अपना इलाज करवाते हैं। Rewa जिले में आवारा कुत्तों के काटने की संख्या की बात करें तो सिर्फ संजय गांधी अस्पताल में जुलाई 2023 से लेकर अगस्त 2024 के बीच 9,902 मामले कुत्तों के काटने के सामने आए हैं। 30 जुलाई से लेकर 31 जुलाई यानी कि एक दिन में नंबर ऑफ केसेस की संख्या 50 दर्ज की गई है। अब हम आपको अगस्त 2023 से लेकर अगस्त 2024 तक के आंकड़े बताते हैं। अगस्त 2023 में 822 केस, सितंबर में 745 केस, अक्टूबर में 745 केस, नवंबर में 846 केस, दिसंबर में 1028 केस। अब वर्ष 2024 की बात करते हैं। जनवरी में 1236 केस, फरवरी में चार सौ उनहत्तर केस, मार्च में चार सौ इक्यानवे केस, अप्रैल में 918 केस, मई में 915 केस, जुलाई में 848 केस और अगस्त 2024 की 13 तारीख तक सात सौ उनचास नए केस आ चुके हैं। ये संख्या अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि आवारा कुत्तों का आतंक Rewa में कितना ज़्यादा है। अब सवाल ये है कि Rewa प्रशासन आवारा कुत्तों को सोसाइटी से हटाने के लिए क्या करता है, या कुछ करता भी है या नहीं। ये जानने के लिए हमारे रिपोर्टर नगर निगम के जिम्मेदार अधिकारी से मिलने के लिए पहुंचे। उन्होंने क्या कहा, आइए जानते हैं।
आवारा कुत्तों को लेकर नगर निगम ने दो, दो, दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए गवर्नमेंट का जो नॉर्म रूल आया था, रेगुलेशन आया था, उसके अकॉर्डिंग नगर निगम टेंडर के माध्यम से स्टरलाइजेशन का प्रक्रिया अपनाया है। मतलब हमने 2000 कुत्तों को स्टरलाइजेशन करके सेम प्लेस पे छोड़ने का, क्योंकि नियम भी है कि कुत्तों का बधियाकरण के पश्चात उसको जिस स्थान से कैचिंग करते हैं उसी सेम प्लेस पे उसको छोड़ना भी है। तो नगर निगम टेंडर किया था फरवरी मार्च में। मार्च इक्कीस मार्च से हमारा एक अभियान चल रहा है। इसमें हमारा <clears throat> जो एग्रीमेंटेड अनुबंधित कंपनी है वो जबलपुर के एनिमल हेल्थ केयर है, उनके द्वारा, उनकी टीम द्वारा मतलब सुबह में कुत्तों का कैचिंग करते हैं और कैचिंग करने के बाद उसका वेटनरी डॉक्टर द्वारा उसका स्टरलाइजेशन किया जाता है। उसको तीन दिन से चार दिन रखने के बाद उसको सेम प्लेस पे छोड़ दिया जाता है रैबीज़ का इंजेक्शन देने पश्चात।
सर तो नसबंदी के बाद सर रेबीज़ का इंजेक्शन लगवाने का प्रावधान है तो रेबीज़ का इंजेक्शन लगता है जिन कुत्तों को नसबंदी की जाती है क्या?
हाँ, रैबीज़ का इंजेक्शन लगने के बाद ही स्टरलाइज किया जाता है।
अच्छा, पहले
पहले
सर अपने Rewa में अभी सर हमें बता दीजिए दो हज़ार अपने इसी साल दो हज़ार चौबीस से तेईस का बता दीजिए कितने?
लगभग अभी हम लोगों ने ये बारह सौ समथिंग कुत्तों का, बारह तेरह चौदह सौ।
सर कुछ लिखित हमें मिल जाएगा?
क्या जैसे
कुछ लिखित मतलब आप लोग एक डॉक्यूमेंट एक्सेल तो बनाते होंगे ना कि हाँ ये इसका कुछ आंकड़ा आंकड़े तो होंगे आपके पास डेटा?
डेटा मतलब नंबर ऑफ डॉग्स।
हाँ, नंबर ऑफ डॉग्स की हाँ हमने इतने तो वो मुझे दे ठीक।
वो होंगे ना, सब मिल जाएंगे, बिल्कुल मिल जाएंगे। जिसको स्टरलाइज किया है।
ये स्ट्रीट डॉग्स न सिर्फ बच्चों बल्कि नौजवानों के ऊपर भी हमला कर देते हैं। अभी पिछले साल वाघ बकरी के मालिक पराग देसाई की मौत भी कुत्तों के हमले से हुई थी। हालांकि उन्हें कुत्तों ने काटा नहीं था। हुआ कुछ ऐसा था कि पराग देसाई मॉर्निंग वॉक पर गए हुए थे। रास्ते में कुत्तों के झुंड ने उन पर हमला कर दिया। वह जान बचाने के लिए भागने लगे, सड़क पर फिसल कर गिर गए और उनके सिर में गंभीर चोट आने से उनकी मौत हो गई। पूरी दुनिया में भारत रेबीज के मामले में दूसरे नंबर पर है। कोई कुत्ता अगर वैक्सीनेटेड नहीं है और उसे रेबीज हो जाता है तो रेबीज इतना खतरनाक डिजीज है कि अगर आपको ये एक बार हो गया और आपके ऊपर इसके सिम्टम्स दिखने लग गए तो आप जिंदा रहने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। मतलब कि अगर रेबीज हो गया तो समझो मरना तय है। अब ये रेबीज होता कैसे है, अगर इसकी बात करें तो समझिए कि कोई ऐसा कुत्ता आपको काट ले जिसे रेबीज के इंजेक्शन नहीं लगे हैं तो आपको भी रेबीज हो सकता है और ये बहुत दर्दनाक मौत देने वाली बीमारी होती है। Rewa में आवारा कुत्तों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। यह आम लोगों के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकता है। ऐसे में Rewa प्रशासन को चाहिए कि आवारा कुत्तों के लिए कोई ज़रूरी प्रबंध करे और सड़कों से इन्हें हटाने का काम करे।